Hello Dosto, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल आपका HR Consultant में। दोस्तों, आज के इस video में मैं बात करूंगा People Analytics के बारे में। इसके बारे में आजकल बहुत ज़्यादा चर्चाएं हो रही हैं। बहुत सारी कंपनियों में आप लोग People Analytics के बारे में सुनते भी होंगे और बहुत सारी कंपनियां जो है People Analytics के प्रोफेशनल्स को हायर भी कर रही हैं। अधिकतर जो People Analytics के प्रोफेशनल्स हैं वो बड़ी-बड़ी कंपनियों में ही अप्लाई कर पा रहे हैं because वहीं पे रिक्वायरमेंट निकल रही है। तो आज हम लोग इसी टर्म के बारे में जानेंगे कि बेसिकली People Analytics क्या होता है और ये क्यों इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ये टर्म बेसिकली है क्या, What is people analytics। तो जो People Analytics है वो ये एक प्रकार का नया ट्रेंड है HR में जो कि अभी चल रहा है। और People Analytics में जो होता है ये एक प्रकार का प्रैक्टिस है जिसमें जो डेटा है वो कलेक्ट किया जाता है, डेटा को एनालाइज किया जाता है, इंटरप्रेट किया जाता है उस डेटा को अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन वर्कफोर्स। जितने भी लोग वहाँ काम कर रहे हैं, जितने भी वर्कफोर्स वहाँ काम कर रही है कंपनी में, उनका पूरा का पूरा डेटा हर प्रकार से कलेक्ट करके एनालाइज करके और उसको इंटरप्रेट किया जाता है ताकि उससे एक प्रॉपर डिसीजन, अ, निकाला जा सके और कंपनी के हित में वो डिसीजन लिया जा सके। तो ये बेसिकली People Analytics की प्रैक्टिस होती है दोस्तों। इसमें जो इन्वॉल्वमेंट होता है वो डेटा को अंडरस्टैंड करना होता है। जो भी डेटा निकाला जाता है अलग-अलग सोर्सेज के द्वारा उसको लाके उसको समझना होता है। एम्प्लॉय के बिहेवियर को समझा जाता है उसके बेसिस पे, उनके परफॉर्मेंस को और उनके एंगेजमेंट को समझा जाता है और उसके बेसिस पे डिफाइन किया जाता है कि कौन-कौन से एरिया में जो है एम्प्लॉय को इम्प्रूव करना चाहिए और कैसे उनके काम को बेहतर बनाया जा सकता है। द नेक्स्ट है people analytics takes a broader perspective. ये एक प्रकार का ब्रॉडर पर्सपेक्टिव देता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, क्योंकि ये क्या करता है, अलग-अलग प्रकार से डेटा, अ, एम्प्लॉय का कलेक्ट करता है हर प्रकार के सोर्सेज से, जिससे कि इनको ओवरऑल, अ, इंफॉर्मेशन मिल जाती है एक एम्प्लॉय की कि कैसा ये, इसका बिहेवियर पैटर्न कैसा है, कैसा ये काम कर रहा है, आगे क्या कर सकता है। तो ये बिजनेस के लिए ओवरऑल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों। तो ये बेसिकली People Analytics का काम होता है। तो आज भी जो भी आप देख रहे होंगे, जो भी, अ, बड़ी-बड़ी कंपनी में जैसे फेसबुक है, गूगल है, यहाँ पे People Analytics की प्रोफेशनल की डिमांड बहुत ज़्यादा है। वहाँ पे People Analytics का मतलब ही यही है। तो इनको पूरा ब्रॉडर पर्सपेक्टिव देखना होता है। इससे पहले मैंने HR analytics का भी video बनाया, लेकिन ये HR analytics से रिलेटेड नहीं है। HR analytics कुछ एरियाज़ में काम करता है, जो पर्टिकुलर एरियाज़ होते हैं HR में वहाँ काम करता है। वेर इन जो People Analytics है वो ब्रॉडर पर्सपेक्टिव पे काम करता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ बताया। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे की एस्पेक्ट People Analytics के क्या क्या हैं? सबसे पहला की एस्पेक्ट निकल के आता है डेटा कलेक्शन। जहाँ पर भी Analytics लग गया ना दोस्तों, किसी भी चीज़ में अगर Analytics लगा हुआ है that means कि वहाँ डेटा को कलेक्ट किया जा रहा है और डेटा के ऊपर ही काम हो रहा है। तो यहाँ पे जो भी HR है, क्योंकि People Analytics भी HR का ही एक हिस्सा है, HR का ही एक पार्ट है, तो HR का जो मेजर काम है वो डेटा को कलेक्ट करना है, employees के डेटा को कलेक्ट करना। तो जो employees का डेटा कलेक्शन है वो हर एक प्रकार के सोर्सेज से वो कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करने के बाद अगला जो स्टेप आता है वो है डेटा को एनालाइज करना। अब डेटा को एनालाइज वो अलग-अलग प्रकार से करते हैं, उसके लिए बहुत प्रकार के टूल्स आप यूज़ कर सकते हैं। एक्सेल सबसे पहला प्राइमरी टूल है, जैसे कि मैं अपने वीडियो में हमेशा बताता हूँ। अगर आप लोगों को टूल्स नहीं पता, स्टार्टिंग आप लोगों को एक्सेल से करनी है। एक्सेल में ही आप एनालाइज कर सकते हैं, बेसिक डाटा एक्सेल में एनालाइज आराम से हो सकता है। बहुत ज़्यादा लेंदी जो डेटा होता है उसको एनालाइज करने के लिए पावर बीआई, टैबलो, इन सब का इस्तेमाल किया जाता है। तो सेकंड पार्ट निकल के आता है डेटा एनालिसिस। Then third में जो निकल के आता है वो है इनसाइट जनरेशन, क्योंकि डेटा को एनालाइज कर लिया गया है। अब डेटा को एनालाइज करने के बाद तीसरा है इनसाइट जनरेशन, उससे इनसाइट निकाला जाता है कि क्या डेटा हमें क्या बता रहा है। कई बार डेटा बता सकता है कि भाई हाँ एम्प्लॉय खुश है और <clears throat> काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है कंपनी में। कई बार ये बताएगा कि कई employees जो है वो डिप्रेस्ड हैं, नहीं अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आपको एक एग्जैक्ट रिजल्ट दे देता है। यहाँ पे आप हाइपोथेसिस में नहीं जाते हैं, यहाँ पे आपको एग्जैक्ट रिजल्ट मिल जाते हैं। Then जैसे ही आपने इनसाइट जनरेट कर ली, अगला आता है रिकमेंडेबल रिकमेंडेशन, एक्शनेबल रिकमेंडेशन। तो यहाँ पे रिकमेंडेशंस आपको देने होते हैं, जो People Analytics के लोग होते हैं उनको रिकमेंडेशन देना होता है कि भाई अब क्या किया जा सकता है। इनसाइट भी निकल गई, डेटा एनालाइज हो गया, अब इसके बाद क्या रिकमेंडेशन क्या किया जा सकता है। तो एक्शन यहाँ पे डिसाइड होता है, मैनेजमेंट मिलके एक्शन डिसाइड करता है कि अगर ये इशू है तो इस इशू को कैसे रिजॉल्व किया जाएगा। तो ये चार मेजर एस्पेक्ट हैं People Analytics के। अगर आप लोगों को इस फील्ड में जाना है तो इन चार चीज़ों पे आप लोगों को काम करना होगा। चलिए आगे बढ़ते। अब यहाँ पे People Analytics इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों रखता है People Analytics? सबसे पहला इम्प्रूव डिसीजन मेकिंग, क्योंकि आपके पास एक्यूरेट डेटा होता है और एक्यूरेट डेटा के कारण जो है आप किसी प्रकार का एक प्रॉपर डिसीजन ले सकते हैं। Making data driven decision about talent acquisition, development, retention, किसी प्रकार का डिसीजन जो है वो कंपनी आराम से ले सकती है क्योंकि उनके पास प्रॉपर डेटा है। एनहेंसेस एम्प्लॉय एंगेजमेंट, क्योंकि आपने फैक्टर्स आइडेंटिफाई कर लिए हैं किस कारण से जो है एम्प्लॉय खुश नहीं है, तो उस जो इशू है उसको आइडेंटिफाई करने के बाद आप उस इशू को दूर करते हैं, जिससे कि एम्प्लॉय का सेटिस्फैक्शन और एंगेजमेंट कंपनी में बढ़ जाता है।
अगला आता है optimize workforce performance, measure and improve employee productivity and performance. क्योंकि आपके पास एग्जैक्ट डेटा है जिसके द्वारा जो है आप employees की प्रोडक्टिविटी और परफॉर्मेंस को बूस्टअप कर सकते हैं। देन क्योंकि आपके पास एक्यूरेट डेटा है तो आप उन एरियाज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जहाँ पे रिसोर्सेज को ज़्यादा एलोकेट किया जा सकता है और कहाँ पे कम एलोकेट किया जाना चाहिए। तो ये चीज़ें भी आप कर सकते हैं, मतलब कंपनियाँ कर सकती हैं, जिसके कारण उनका जो है कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है। देन कंपनियाँ हाँ, को जो लास्ट में इम्पोर्टेंट रखता है वो है foster a data driven culture. क्योंकि आजकल देखिए हर जगह डेटा इतना ज़्यादा है कि आपको डिसीजन मेकिंग जो है वो डेटा ड्रिवन पे ही करनी पड़ेगी, आप हाइपोथेसिस में नहीं जा सकते। तो it helps them create a data driven culture in the company, create a culture where data is valued and use to inform decision making. तो कंपनी को एक डेटा ड्रिवन कल्चर बनाने में काफ़ी अच्छा मदद करता है ये। तो ये कुछ इंपॉर्टेंस रखते हैं दोस्तों People Analytics एक कंपनी के लिए। तो होप आप लोगों को समझ में आया होगा दोस्तों। आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी प्रकार का नए नए कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। बस अपना प्यार और साथ इसी तरह बनाए रखिएगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों। धन्यवाद।